Hello students, today we start class 10th math chapter 3 exercise 3.6 question number 1. Solve the following pair of equations by reducing them to a pair of linear equations. बेटा आपको पेयर ऑफ इक्वेशन दी गई हैं, आपने इसको रिड्यूस करके पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशंस निकालनी है। आपको इक्वेशन दी गई है five upon x minus one plus one by y minus two is equal to two, six by x minus one minus three by y minus two is equal to one. बेटा हम इस इक्वेशन को इस तरह से राइट कर सकते हैं, फाइव मल्टीप्लाई में आपके पास जो नंबर है सारा वन, एक्स माइनस वन, ठीक है, और वन, और जो अंदर हमारे पास वेरिएबल जो है वो क्या है डिनोमिनेटर की फॉर्म में, वो लिया आपने वन वाई माइनस टू, ठीक है। इस तरह से लिख के, क्योंकि हमें इसको क्या करना है, हमें रिड्यूसिंग मेथड अप्लाई करना है। रिड्यूसिंग मेथड में यही है कि हमारे पास जो वेरिएबल्स हैं वो आ, क्या दिए हैं, डिनोमिनेटर फॉर्म में है, कोई स्क्वायर रूट की फॉर्म में है, तो आप उसकी अगेन वैल्यू पुट करके वहाँ पे डाल के फिर आप उसको सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो हमने इसको लिया फर्स्ट इक्वेशन, इसको लेंगे आप सेकंड इक्वेशन, तो आप पुट करेंगे, put one by x minus one is equal to P and one by y minus two is equal to Q, ठीक है। इनकी आप वैल्यू पुट करेंगे, फिर आप लिखेंगे फाइव पी प्लस वन है तो क्या आ जाएगा Q is equal to two, ये थर्ड इक्वेशन आ जाएगी। Six P minus three Q is equal to one, ठीक है। सिंपली हमने जो ये वाली चीज़ ये सारी पुट कर लिया आपने, इसको पी और इसको क्या दे दिया, क्यू नाम दे दिया। ओके बेटा, तो अब आप देख रहे हैं यहाँ पे हमारे पास, तो यहाँ पे हम कौन सा मेथड अप्लाई करेंगे, मल्टी वो एलिमिनेशन मेथड। क्यों? क्योंकि आप देख रहे हैं जो क्यू वेरिएबल है उसका कॉफिशिएंट एक तो थ्री है, एक वन है, तो हम इसको भी थ्री बना लेते हैं मल्टीप्लाई करके, ठीक है। तो मल्टीप्लाई थर्ड इक्वेशन बाय किससे, थ्री से, तो फिफ्टीन पी आ जाएगा प्लस थ्री क्यू आ जाएगा, थ्री टू ज़ा सिक्स आ जाएगा। इसको ले लेंगे आप फिफ्थ इक्वेशन। अब आप क्या करेंगे, फोर और फिफ्थ इक्वेशन को क्या करेंगे, एडिंग करेंगे, क्योंकि साइन माइनस है यहाँ पे साइन प्लस है, इसलिए हम सब्ट्रैक्टिंग नहीं कर सकते, एडिंग करेंगे। एडिंग से हमारे साइन नहीं चेंज होंगे। Adding four and five equation, ठीक है, फोर और फाइव इक्वेशन ऐड करेंगे बेटा आप, तो हमारे पास आ जाएगा six P minus three Q is equal to one, fifteen P plus three Q is equal to six. Clear है बेटा? चलिए सॉल्व करिए। एडिंग में नो साइन चेंज, तो ये आ जाएगा, कितना आ जाएगा, ट्वेंटी वन पी। क्लियर है? ये हमारे पास ट्वेंटी वन पी आ जाएगा, ये कैंसिल, और यहाँ पे आ जाएगा seven, P is equal to seven upon में ट्वेंटी वन। कटिंग किया आपने, वन बाय थ्री आ गया, पी की वैल्यू वन बाय थ्री। अब आप किसी एक इक्वेशन में पुट करेंगे, वन बाय थ्री हम पुट कर रहे हैं यहाँ पे थर्ड इक्वेशन में, putting P is equal to one by three in third equation. ठीक है बेटा, five one by three Q is equal to two. तो यहाँ पे आप देख रहे हैं फाइव अपॉन थ्री हो जाएगा plus Q is equal to two. तो बेटा ये क्यू इधर ही रहेगा, टू ये वाला नंबर प्लस क्या उधर जाके माइनस हो जाएगा। तो इसी को आप सॉल्व करेंगे, यहाँ पे, यहाँ पे नीचे वन है, ठीक है, क्रॉस मल्टीप्लाई क्योंकि हमने एलसीएम सेम किया थ्री, तो थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स माइनस फाइव, यहाँ पे ऑलरेडी थ्री है इसलिए वन बाई थ्री। तो क्यू की वैल्यू हमारे पास क्या आ जाएगी, क्यू की वैल्यू आ जाएगी वन बाई थ्री। ठीक है बेटा, क्यू की वैल्यू आ गई, पी की वैल्यू आ गई। हमने जो लेट किया था one by x minus one, one by x minus one हमें पी लिया था और one by y minus two हमने क्या लिया था, क्यू लिया था। तो वैल्यू पुट करेंगे, पी की वैल्यू हमारे पास आई है one by three and y minus two Q की वैल्यू क्या आई है वन बाई थ्री। दोनों की वैल्यू सेम आई है हमारी। ओके बेटा, दोनों की वैल्यू क्या आई है हमारे पास, सेम आई है। तो आप क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, थ्री आ जाएगा एक्स माइनस वन, यहाँ पे थ्री आ जाएगा वाई माइनस टू। सॉल्व करेंगे बेटा, यहाँ पे थ्री, यहाँ ये वन इधर आ, आ जाएगा प्लस हो जाएगा, और ये थ्री ये टू इधर आ जाएगा प्लस हो जाएगा। तो हमारे पास आ गया बेटा एक्स, ये हमने इधर लिख दिया इज इक्वल टू फोर, और वाई ये फाइव हमने इस साइड लिख दिया। ठीक है बेटा, हमारे पास hence x is equal to four and y is equal to five, ये आंसर आ गया। Okay, thank you.